सो हेलो एंड welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं CLASS-10TH-SOCIAL SCIENCE का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्जाम में आपको देखने को जो है मिल सकते हैं, या अगर ये क्वेश्चन आपको देखने को ना मिले तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको डेफिनेटली एग्जाम में जो है क्वेश्चन मिल सकता है। तो मैं जो क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ आप वो क्वेश्चन के आंसर्स पढ़िएगा, साथ ही साथ इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी अदर पॉइंट्स हैं वो भी आप पढ़ के चाहिए, पढ़ के जाइएगा, आप आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल जो है होगा। ठीक है, तो क्या-क्या वो क्वेश्चन है, ये एक पार्ट वन है, इसके अलावा भी पार्ट टू पार्ट थ्री भी आएगा जिसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनाते जाऊँगा। साइंस के तो ऑलरेडी चल ही रहे हैं, टॉपिक्स मैं बता ही रहा हूँ, उसके अलावा सोशल के मैं क्वेश्चन भी आपको जो है बता दे रहा हूँ। तो जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पर ये आप इससे रिलेटेड आप ये पढ़ लीजिएगा कि write the end date and year of the first world war. ये एमसीक्यू में भी आ सकता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब स्टार्ट हुआ या कब एंड हुआ, आपको डेट भी पूछ सकता है। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के स्टार्टिंग और एंडिंग डेट कौन-कौन सा है ये आप जो है क्या कर सकते हो, याद रख सकते हो। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के स्टार्ट होने का रीजन क्या था वो भी आप यहाँ से पढ़ सकते हो। फिर सेकेंड ये क्वेश्चन है यहाँ पर, discuss one important event which showed that the cold war ended now. मतलब आपको एक ऐसी एक्टिविटी बतानी है जिस एक्टिविटी से ये समझ में आता है कि कोल्ड वॉर जो है अब क्या हो चुका है, फिनिश हो चुका है। ठीक है, तो आपने पढ़ा होगा कि कोल्ड वॉर क्या था, यूएसए और रशिया के बीच में बिना वेपन के जो है एक दूसरे से आगे बढ़ने की जो होड़ रहती थी टेक्नोलॉजी में या किसी भी चीज में, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कोल्ड वॉर बोलते हैं। कि कौन ज्यादा अच्छा टेक्नोलॉजी वाला, अ, सिस्टम बना सकता है या बॉम्ब बना सकता है, कौन स्पेस में जाकर पहले पहुँच के अपना तिरंगा या अपना जो है, अ, क्या बोलते हैं स्पेस स्टेशन बना सकता है। इस तरीके का जो भी कॉम्पिटिशन जो यूएसए और यूएसएसआर उस समय के जो है उसके बीच में चलता था, उसी को कोल्ड वॉर बोलते हैं। लेकिन कोल्ड वॉर का एंड कैसे हुआ इसके बारे में आपको एक पॉइंट जो है लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है why does erosion of land, land का इरोजन क्यों होता है, आपको रीजंस बताने हैं। तो लैंड के इरोजन होने के काफी सारे रीजन होते हैं, पेड़ को काटने के कारण से होता है, अनइवन रेन के कारण होता है, हीट के कारण से होता है, तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। ग्रेजिंग करने के कारण होता है, अगर आप ग्रेजिंग करते रहोगे एक जगह पर तो उसके कारण से जो एनिमल्स जो होते हैं, जो लाइवस्टॉक जो होते हैं, वो जमीन के छोटे-छोटे घास को जब खाते हैं तो उसके साथ मिट्टी भी बाहर आ जाती है, इसके कारण से सॉइल इरोजन होता है। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं। आप सॉइल इरोजन, इसके कॉज क्या होते हैं, इसके डी-, इसके डीमेरिट्स क्या होते हैं, इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, क्या-क्या इसके सॉल्यूशन है, आप ये सारे पॉइंट्स जो है कवर करिएगा। ये क्वेश्चन सिर्फ आपको टॉपिक बताना है कि इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में करने हैं करके, ठीक है। तो मैं जो जो क्वेश्चन लिखा हूं उसके आसपास जो भी क्वेश्चन और बन सकते हैं वो भी आपको पढ़ के जाना है।
अगला है the development of agriculture is not possible without the progress of industries explain. मतलब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगर हमें एग्रीकल्चर फ़ील्ड में अगर क्या करना है, आगे बढ़ना है, इसको डेवलपमेंट करना है, तो वो जो है पॉसिबल नहीं है बिना टेक्नोलॉजी के या बिना इंडस्ट्रीज़ के। क्योंकि जब इंडस्ट्रीज़ होंगी तो इंडस्ट्रीज़ को रॉ मटेरियल चाहिए होगा, तो रॉ मटेरियल के लिए एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ेगी, तो जब डिमांड बढ़ेगी तो लोग एग्रीकल्चर करेंगे। इंडस्ट्रीज़ होगी तो नई नई टेक्नोलॉजी बनेगी, नई नई टेक्नोलॉजी बनेगी तो जो है एग्रीकल्चर को करना क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है write the main reason of second world war. ये क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि what are the treaty of Versailles, या फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर का एंड कैसे हुआ, या सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो है प्लेग्राउंड कैसे तैयार हुआ, मतलब क्या ऐसे रीजंस है जो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के जो है कॉज बने, ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो उसका आंसर होगा ट्रीटी ऑफ़ वर्साइल्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा क्या थी, टफ थी जर्मनी के लिए। इसी कारण से क्या हुआ, ट्रीटी ऑफ़ वर्साइल्स ने जो है क्या किया, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो है प्लेग्राउंड जो है तैयार किया था। ठीक है, उसमें क्या क्या क्लॉजेस थे वो आपको पढ़ने हैं। नेक्स्ट है what is the meaning of forest, write two type of its. Forest क्या होता है, फॉरेस्ट के कितने टाइप होते हैं, उसके बारे में आपको जो है लिखना है। अगला क्वेश्चन है which countries got veto power. आप सबको याद होगा कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ फिर यूनाइटेड नेशन बना था, तो यूनाइटेड नेशन में जो है पाँच ऐसे कंट्रीज़ हैं परमानेंट मेंबर्स हैं जिनको वीटो पावर मिला है। अब वीटो पावर का मतलब क्या है कि अगर किसी भी टॉपिक पर अगर कोई भी एक कंट्री अगर जो है एग्री नहीं करता है तो वो टॉपिक ही रिजेक्ट हो जाएगा। जैसे मान लो इंडिया को जो है वीटो पावर देना है, ये करके चार लोग बोल रहे हैं कि हाँ इंडिया को वीटो पावर मिलना चाहिए, लेकिन मान लो चाइना जो है बोल रहा है कि इंडिया को वीटो पावर नहीं मिलना चाहिए, तो अपना उसके पास, क्योंकि चाइना के पास वीटो पावर है, तो वो क्या करेगा, वीटो लगा देगा अपना, और किसी एक कंट्री के भी वीटो लगाने से जो है वो बिल क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। तो बाकी चार कंट्रीज़ चाहते थे कि इंडिया को जो है परमानेंट सीट मिले, उसको भी वीटो पावर मिले, लेकिन चाइना ने ऑब्स्टेन कर दिया, चाइना ने क्या किया, नहीं, तो पूरा का पूरा टॉपिक ही क्या हो जाएगा, वहीं पे खत्म हो जाएगा। इसको बोलते हैं वीटो पावर। नेक्स्ट है what is pollution of radioactive. Radioactive pollution क्या होता है, जब हम लोग न्यूक्लियर से क्या करते हैं, एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, न्यूक्लियर एनर्जी, तो उसका जो वेस्ट होता है उससे, या फिर जब हम लोग यूरेनियम को या थोरियम को जब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए जो है मशीन में डालते हैं तो वहाँ से बहुत सारे रेज निकलते हैं, रेडियो एक्टिव मटेरियल्स निकलते हैं, अल्फा बीटा गामा, फिर उसके बाद वेस्ट मटेरियल मिलता है लेड, यही सब क्या होते हैं हमारे पॉल्यूशन होते हैं। तो इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, क्या करना चाहिए, ये सारे क्या क्या मेजर्स हमें लेने चाहिए, इसके बारे में आप पढ़िएगा। अगला है what is the main of main aim of non alignment policy. आप सबको याद होगा कि जब फर्स्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था तो उस समय जवाहरलाल नेहरू और इंडोनेशिया के और युगांडा के ऐसे चार पाँच कंट्रीज़ के जो प्रेसिडेंट थे या हेड ऑफ़ स्टेट जो थे, वो सब आपस में मिले थे और उन्होंने डिसाइड किया था क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद दुनिया में दो ही पावर बची हुई थी, एक यूएसए थी और एक यूएसएसआर थी। तो सारी कंट्रीज़ या तो यूएसए की तरफ़ शिफ्ट हो रही थी या यूएसएसआर की तरफ़ शिफ्ट हो रही थी। तो इंडिया और इंडिया जैसे चार पाँच कंट्रीज़ ने और कहा कि ना तो हम यूएसएसआर की तरफ़ जाएँगे और ना ही हम लोग यूएसए की तरफ़ जाएँगे, हम नॉन अलाइन रहेंगे, हम सेंटर पे रहेंगे। ये इसी को हम लोग बोलते हैं नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी, जो कि जवाहरलाल नेहरू और सुकार्नो और इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट ये सबने मिलकर जो है स्टार्ट किया था। नेक्स्ट है explain the function and power of president. President का जो फ़ंक्शन क्या होता है, उसका पावर क्या होता है, उसके बारे में आपको लिखना है। तो यहाँ पर आपको ये जो क्वेश्चन है ना, चार से छह नंबर के बीच के क्वेश्चन में मिल सकता है। तो आपको मैंने फ्लो चार्ट बनाने बताया था, कैसे फ्लो चार्ट बनाते हैं करके आप उसको लिखोगे। पहले तो आप लिखोगे कि प्रेसिडेंट कौन होता है, हेड ऑफ़ स्टेट होता है, which is the first person of India, और ये क्या क्या काम करता है। फिर इसके फ़ंक्शन जब लिखने आओगे तो आप क्या करोगे, फ्लो चार्ट बनाओगे और फ्लो चार्ट बना बनाकर पॉइंट्स को लिखोगे। फिर छोटे छोटे पॉइंट्स को क्या करोगे, एक्सप्लेन करोगे, अगर छह नंबर का क्वेश्चन आया तो। नेक्स्ट है question number eleven, write any four remedies of soil erosion. Soil erosion को कंट्रोल कैसे कर सकते हो? Planting more and more trees, उसके बाद ग्रेजिंग को कंट्रोल करके, ऐसे और भी बहुत सारे साइंटिफिक तरीके हैं जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, सॉइल इरोजन को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट है question number twelve, what are the what differences do you see in the nationalism and the ultra nationalism. ये क्वेश्चन शायद मैं जब टेस्ट सीरीज़ चल रहा था, टेस्ट सीरीज़ में भी ये क्वेश्चन आपको बताया हुआ था कि नेशनलिज्म और अल्ट्रा नेशनलिज्म में क्या डिफरेंस होता है, ये भी आपको पढ़ के जाना है। ये भी एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, what are the similarities between dictator Hitler and Mussolini. Hitler और मुसोलिनी में क्या सिमिलरिटीज थी, आपको तीन चार सिमिलरिटीज जो है लिखनी है। जैसे वो अपने कंट्री को सबसे ऊपर मानते थे, दोनों अल्ट्रा नेशनलिस्ट थे, मतलब हमारे कंट्री के सामने बाकी किसी की कोई रिस्पेक्ट नहीं है। अगर कंट्री का कोई डिसरिस्पेक्ट कर रहा है तो सीधा उसको क्या करते थे, ये मरवा देते थे, ठीक है। तो एक तो ये हो गया कि अल्ट्रा नेशनलिस्टिक थे। इसके बाद जो है ये क्या करते थे, आ, मतलब अपनी सेल्फ डिग्निटी को या फिर अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को मेंटेन करने के लिए इन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो है क्या कर दिया, तैयार कर दिया। तो इस तरीके से दोनों में क्या क्या सिमिलरिटीज थी। अदर कम्युनिटी के लोगों को ये पसंद नहीं करते थे, अदर कम्युनिटी के लोगों को जो है क्या करते थे, उनके साथ वायलेंस करते थे, उनको मारते थे। इस तरीके के आपको दोनों में सिमिलरिटीज जो है देखने को मिलेंगी। आप बुक से और भी पढ़ोगे अच्छे से क्या क्या होता है, तो आप उसको वहाँ पर मेंशन जो है अच्छे से करोगे। नेक्स्ट है, explain how census data is helpful for us. अब आपको पता होगा कि हमारे इंडिया में लास्ट टाइम जो सेंसस हुआ था वो 2011 में हुआ था। हर 10 साल में सेंसस होता है, तो 2011 के बाद अगला सेंसस कब होना चाहिए था, 2021 में, लेकिन कोविड 19 के कारण से क्या हुआ, वो जो सेंसस वो पोस्टपोन हो गया है, ठीक है। तो अभी बोल रहा है कि सेंसस के क्या-क्या फायदे होते हैं, ये हमने क्लास के वीडियोस में बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है कि सेंसस के बेनिफिट्स क्या-क्या होते हैं।
अगला है name write the name of two industrial state of India. हमें दो इंडस्ट्रियल स्टेट के बारे में नाम लिखने थे, तो झारखंड लिख सकते हो, उड़ीसा लिख सकते हो, वेस्ट बंगाल लिख सकते हो, महाराष्ट्र लिख सकते हो, गुजरात लिख सकते हो। ये सारे एग्जांपल्स जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट है write three benefit of the right to information. Right to information मतलब आरटीआई, आरटीआई के बारे में आपको तीन अच्छी बातें जो है क्या करनी है, लिखनी है। तो आरटीआई के थ्रू आप बहुत सारे इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, कोई करप्शन नहीं कर सकता है। आरटीआई के थ्रू आपको पता चल जाएगा कि कौन करप्शन कर रहा है। इसके बाद इसको करना बहुत ईजी होता है, जो आउटकम्स जो होता है विद इन द मंथ आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है। तो ये इस तरीके के पॉइंट्स आप वहां पे बुक से देख के जो है लिख सकते हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17। ये थोड़ा सा आपको ट्रिकी क्वेश्चन लग सकता है और ये क्वेश्चन का आंसर उन्हीं लोग दे पाएंगे जो चैप्टर बहुत अच्छे से समझे होंगे। If Germany had won in the war, then write four of its impact on the world. Second World War और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर अगर जर्मनी जीत जाता, यूएसए, यूके, ये फ्रांस वगैरह अगर नहीं जीत पाते और जर्मनी अगर जीत जाता तो पूरी दुनिया पर इसका क्या इंपैक्ट होता। देखो अगर जर्मनी जीत जाता तो फिर वो क्या करता, वो भी अपना कॉलोनी जो है बनाना स्टार्ट कर देता। जिस तरीके से ब्रिटेन अपना कॉलोनी बनाया था, सेम जर्मनी भी अपना क्या करता, कॉलोनी बनाता और उस कॉलोनी में अपने मार्केट की तरह उसको क्या करता, इस्तेमाल करता। इस तरीके का आप कुछ कुछ पॉइंट्स ऐड कर सकते हो, क्योंकि जर्मनी भी जो था वो भी बहुत ही ज्यादा क्रूएल तरीके से आगे बढ़ रहा था, वहां भी इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है काफी हद तक हो ही गया था। तो वो अपने मार्केट को बेचने के लिए ब्रिटेन की तरह ही क्या करता, पूरी दुनिया को कंट्रोल करना चाहता और अलग-अलग कंट्रीज पर वॉर करता जो, ठीक है। नेक्स्ट है write three positive effect of language based state formation. अब आपको पता है कि 1953 में लैंग्वेज के बेसिस पर बनने वाला जो सबसे पहला जो स्टेट था वो आ, सबसे पहला स्टेट कौन सा था, आंध्र प्रदेश था। तो उसके बाद से जो है 1955 1956 में जो है फजल अली कमेटी बनी थी और फजल अली कमेटी ने जो है क्या किया था, उस समय जो है 14 नए स्टेट्स और, और 6 जो है यूनियन टेरिटरीज बनाने की बात कही थी। तो लैंग्वेज बेस्ड स्टेट बनाने की क्या-क्या बेनिफिट हुए इसके बारे में आपको जो है लिखना है, जो कि हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। क्वेश्चन नंबर 19 अगेन आपका कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, जो पढ़ा होगा अच्छे से वही बता सकता है, जिसको फायदा पता होगा हिंदू कोड बिल का वही क्या कर सकता है, उसको अपोजिट तरीके से लिख कर जो है उसके क्या बोलते हैं क्वेश्चन का आंसर दे सकता है। If Hindu Code Bill would not passed what effect would have on women of India. अब देखो इसका आंसर आप कैसे लिखोगे, तो पहले तो आप ये सोचो कि हिंदू कोड बिल से फायदा वुमेन को होता क्या है। तो वुमेन भी जो होती है वो भी प्रॉपर्टी के इक्वल हकदार हो जाती है। तो अगर ये पास नहीं होता मतलब सारा का सारा प्रॉपर्टी किसके नाम पे होता, सन के नाम पे होता, डॉटर को कुछ मिलता ही नहीं। तो जो जो इसके बेनिफिट होते हैं उसको उल्टा करके लिख दोगे ना तो आपको इसका क्वेश्चन का आंसर जो है मिल जाएगा। फिर लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इसकी वीडियो का।
Who is credited for the victory of the Niyamgiri Satyagraha? हमने पढ़ा है कि नियामगिरी सत्याग्रह हुआ था और नियामगिरी सत्याग्रह में जो है किसको क्रेडिट जाता है उसके विक्ट्री का, क्योंकि उन्होंने बहुत लंबे समय तक जो है नियामगिरी के लोगों ने जो है मिलकर जो है अपने इन्वायरमेंट के प्रोटेक्शन के लिए काम किया था। तो पूरे के पूरे वहाँ के ट्राइबल्स लोग, वहाँ के पूरे लोगों का जो है कंट्रीब्यूशन था। इसमें आप इस तरीके से आंसर लिख सकते हो। तो जो भी क्वेश्चन हमने यहाँ पर डिस्कस किया वो क्वेश्चन के बेसिस पर और भी अदर क्वेश्चन या उससे रिलेटेड टॉपिक से क्वेश्चन आपको मिल सकता है, तो आप ये टॉपिक अच्छे से पढ़ के जाइएगा। और एक और चीज, अगर आपको क्वेश्चन आंसर मालूम है लेकिन आप उसको रटे, मतलब क्या सॉरी मैं कुछ और बोलना चाह रहा हूँ। सोशल साइंस में आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर रट के मत लिखना। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर अगर आपको अपने ओन वर्ड्स में मालूम है कि इस क्वेश्चन का आंसर ये हो सकता है, तो आप बिल्कुल फ्री हो, आप अपने ओन वर्ड्स में जो है एक्सप्लेन कर सकते हो। बिल्कुल भी बुकिश लैंग्वेज में या परीक्षा बोध नवबोध में जैसा दिया वैसा लैंग्वेज में लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आप अपने ओन वर्ड्स में भी लिख के बनाते हो, पॉइंट टू द पॉइंट लिखते हो, तब आपको एग्जाम में मार्क्स डेफिनेटली जो है मिलेंगे। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में। कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट्स का और वीडियो चाहिए, मैं डेफिनेटली लेके आते जाऊंगा। और भी कुछ हेल्प चाहिए होगा एग्जाम से रिलेटेड, अगर किसी को पैनिक हो रहा होगा, किसी को डर लग रहा होगा, कोई भी पॉइंट होगा, तो आप जो है मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे क्या कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम है मेरा O dot P dot Patel dot three, आप वहां पे जो है मेरे से बात कर सकते हो। मैं कोशिश करूंगा कि इंस्टाग्राम का लिंक भी मैं जो आपको कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कर दूं, ताकि आप लोग मेरे से कनेक्ट कर सको, या टेलीग्राम में भी आप मेरे से बात जो है कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।